Under 25,000 rupees अगर आप एक अच्छा Double door Refrigerator लेना चाहते हैं तो कोई भी ले लीजिए। इतने सारे ब्रांड्स हैं, इतने सारे मॉडल्स हैं, इसमें से आप कोई भी लेंगे तो अच्छा ही होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इतने सारे मॉडल्स के बीच में कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें आपको बिल्कुल कंसिडर नहीं करना चाहिए और कुछ ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा अच्छे हैं, बेस्ट ऑफ द बेस्ट। और उनमें से कुछ मॉडल्स को मैंने खरीदा, उन्हें टेस्ट किया, कंपेयर किया और इस वीडियो को बना रहा हूं ताकि आप खरीद पाएं best refrigerator that is available in India in 2023 under 25,000 rupees. मेरा नाम है Vineet Malhotra और आज मैं आपको दिखाऊंगा Refrigerator का एक ऐसा कंपैरिजन जो आपने पूरे इंडिया में कहीं और नहीं देखा होगा। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पे हम किसी टाइप का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाते और जितने भी प्रोडक्ट, जैसे आप ये Refrigerator रखा हुआ देख रहे हैं, इसे सैमसंग ब्रांड ने मुझे नहीं भेजा, मैंने इसे खुद खरीदा है, खुद अपने स्टूडियो में और अपने घर में यूज किया है और उसके बाद मैं इसे और Refrigerator के साथ कंपेयर करके आपको ये बताने वाला हूं कि ये मॉडल कैसा है। एंड बाय द वे, ये मॉडल बेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने इसे खरीदा और इसे कंपेयर किया ताकि आपको ये बता सकूं कि जो बेस्ट नहीं है वो कैसे मॉडल्स हैं। लेकिन एक अच्छा Refrigerator खरीदने से पहले आपको कुछ दो तीन बातें जल्दी से जाननी चाहिए, उसके बाद आप एक best refrigerator खरीदेंगे, ये मेरी गारंटी है आपको। इन पॉइंट्स को जरा जल्दी से सुनिए। 2023 के अंदर नई स्टार रेटिंग आ चुकी है, ये बात तो हम सबको पता है, लेकिन एक और नई बात है जो आपको शायद ना पता हो और वो ये है कि अब रेफ्रिजरेटर्स पे स्टार लेबल के ऊपर आपको नेट कैपेसिटी देखने को मिलेगी रेफ्रिजरेटर्स की। इससे पहले क्या होता था, 2023 से पहले आपको ग्रॉस कैपेसिटी दिखती थी। आप देखते थे कि 250 लीटर का Refrigerator है, मेरे लिए बहुत है, लेकिन एक्चुअली में वो 210 या फिर 215 लीटर का होता था और आपको इस बात का पता बाद में चलता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, आपको स्टार लेबल पे ही सारी करेक्ट इंफॉर्मेशन दी जाएगी। और दूसरी कौन सी जगह है जहां पे मिलेगी, इस वीडियो के अंदर आप इसे आराम से देखें, आपको सब कुछ मैं आराम से बताऊंगा। भाई साहब ये वाला Refrigerator ले लीजिए क्योंकि इसमें एक इन्वर्टर कंप्रेसर लगा है। नहीं नहीं, इसमें तो डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर लगा है और ये आपकी 50% तक इलेक्ट्रिसिटी सेव कर सकता है। Now that is a myth. कोई भी इन्वर्टर कंप्रेसर, चाहे वो किसी भी नाम के साथ डेकोरेटेड क्यों ना हो, आपकी 20 से 30% तक इलेक्ट्रिसिटी सेविंग कर सकता है in comparison with a non inverter compressor refrigerator. यानी थोड़ी बहुत बिजली की बचत होगी आपके नए जमाने के 2022 या फिर 2023 Model Refrigerator से। This is for sure.
25,000 रुपीस के रेफ्रिजरेटर्स के अंदर एक चीज बहुत ज्यादा कॉमन है, ऑटो डीफ्रॉस्ट। आपको सारे Refrigerator ऑटो डीफ्रॉस्ट टेक्नोलॉजी के साथ मिलेंगे, यानी उनके फ्रीजर के अंदर आइस ऑटोमेटिकली डीफ्रॉस्ट हो जाएगी। सभी Double door Refrigerators होंगे, मतलब अगर आप लेना चाहें तो सिंगल डोर भी आता है, लेकिन Double door Refrigerators होंगे और उनमें ऑटो डीफ्रॉस्ट होगी। ये कमाल की बात है। लेकिन एक और चीज है जो इस रेंज के रेफ्रिजरेटर्स के अंदर मिलती है और नहीं भी मिलती, वो भी बता दूं। आप इस रेंज का Refrigerator जब भी खरीदेंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो कन्वर्टेबल या फिर नॉन कन्वर्टेबल। अब इसे इन्वर्टर कंप्रेसर से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत करिएगा, ये बिल्कुल अलग चीज है। आपको Refrigerator में जो दो कंपार्टमेंट्स मिलते हैं उनमें से एक को कंप्लीटली ऑन या ऑफ करने की ऑप्शन मिलेगी और कई सारी और ऑप्शन मिलेंगी, जैसे आपको पूरे के पूरे Refrigerator को फ्रिज बनाने की ऑप्शन भी मिलेगी। Now here you have to draw a line. अपनी रिक्वायरमेंट्स को आपने बहुत ध्यान से समझना है और आपको ये सोचना है कि क्या पूरे साल में एक दिन या एक हफ्ता भी ऐसा है जब आप अपने फ्रीजर को पूरी तरीके से बंद कर रहे हो, जब आपको अपने फ्रीजर की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ने वाली हो, आपको अपने पूरे Refrigerator को फ्रिज बनाने की इतनी ज्यादा जरूरत पड़ रही हो कि आपको फ्रीजर की स्पेस अननेसेसरी लग रही हो। अगर ऐसा नहीं है then आप कन्वर्टेबल Refrigerator लें या ना लें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। In fact if you don't buy a convertible refrigerator, you gonna save some money. आज की डेट में आप कोई भी मॉडर्न Refrigerator ले लें, आपको वारंटी मिलेगी वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव और टेन इयर्स की ऑन द इन्वर्टर कंप्रेसर, जो आपको आजकल की डेट के रेफ्रिजरेटर्स के अंदर लगा हुआ मिलता है। It's a good, I would rather say it's a standard warranty package और ये अच्छी बात है। लेकिन क्या आपके Refrigerator के अंदर सिर्फ एक कंप्रेसर ही होता है जिसपे आपको टेन इयर्स की वारंटी चाहिए और कोई पार्ट नहीं होता क्या? होता है। और इसीलिए आपको Refrigerator लेते ही हमेशा एक एक्सटेंडेड वारंटी प्लान भी साथ में ही लेना चाहिए। आप कोई भी प्लान ले सकते हैं, लेकिन मैं अपनी तरफ से आपको रेकमेंड करूंगा कि आप गो वारंटी का एक्सटेंडेड वारंटी प्लान चेक करें अपने नए Refrigerator के लिए, क्योंकि मेरे हिसाब से वो सबसे बेस्ट हैं, सबसे चीप आपको कॉस्ट करेंगे and I think that is the best in the market. अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये सारा काम करता क्यों हूँ। मैं इतने सारे रेफ्रिजरेटर्स अपने ही पैसों से खरीदता हूँ, उसके बाद उन्हें कंपेयर करके आपको वीडियो बना के दिखाता हूँ, तो मेरा खर्चा कहाँ से चलता है और मैं कमाता कैसे हूँ? मैं कमाता हूँ जब आप मुझे सपोर्ट करते हैं। मुझे आपसे डायरेक्टली पैसे नहीं चाहिए।
जब आप मेरे दिए गए अफिलिएट लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेंगे और vmone refrigerator list में भी मिलेंगे, उनसे अपनी परचेज को पूरा करेंगे तो आपके प्राइस को एक रुपया भी चेंज करे बिना इस चैनल की फाइनेंशियली थोड़ी थोड़ी मदद होगी। और वो थोड़ी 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 मदद को हम जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के ऐसे प्रोडक्ट्स को पहले खरीदते हैं, उन्हें लगातार यूज़ करते हैं, उसके बाद कंपेयर करते हैं दूसरे प्रोडक्ट से और आपको बताते हैं कि बेस्ट प्रोडक्ट्स कौन से हैं। उससे आप जब अपनी हार्ड अर्न्ड मनी से कोई भी अच्छा प्रोडक्ट, अच्छा Refrigerator खरीदते हैं और खुश होते हैं, आपकी फैमिली एंजॉय करती है, that's when we feel satisfied. अगर आपको भी हमें सपोर्ट करना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो भी मेरे अफिलिएट लिंक हैं उन्हें यूज़ करके अपनी परचेज को पूरा करिए और vmone refrigerator list को ज़रूर चेक करिएगा। उसमें वो सारे मॉडल्स हैं जो मैं खुद पर्सनली जाके टेस्ट करके या फिर चेक करके उसमें इंक्लूड करता हूं और एक भी वो मॉडल नहीं होगा जो मैं नहीं चाहता कि मेरा आप जैसा कोई भी दोस्त खरीदे। पॉइंट्स तो हो गए सारे खत्म। चलिए अब मैं आपको बताता हूं best refrigerator that you can buy in India in 2023 under 25,000 rupees. और मैं आज आपको नेट कैपेसिटी बताऊंगा। उसी तरह जैसे स्टार लेवल पे अब आपको नेट कैपेसिटी दिखती है, ग्रॉस कैपेसिटी नहीं। छोड़िए, मैं आपको ग्रॉस कैपेसिटी भी बताऊंगा so that you should know कि आपको देखना कैसे है एक Refrigerator को। मैं सबसे पहले आपको बताता हूं नंबर फाइव में मेरी लिस्ट पे आने वाला Refrigerator है हायर का 255 litre three star model and yes it is a 2022 model, क्योंकि इस पर्टिकुलर ब्रैकेट के अंदर हायर ने 2023 में कोई नया मॉडल लॉन्च नहीं किया, but this is a good one. इसके अंदर आपको ग्रॉस कैपेसिटी मिलती है 278 लीटर्स की। इस Refrigerator के अंदर आपको 210 लीटर का फ्रिज और 68 लीटर का फ्रीजर देखने को मिलेगा और ये Refrigerator एक साल में 185 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा and that is very good. इसमें आपको ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी यानी ट्विन इन्वर्टर कंप्रेसर देखने को मिलता है विद कन्वर्टेबल फाइव इन वन मोड्स। एक बार फिर से सुनिए, कन्वर्टेबल मोड्स की अगर आपको जरूरत है then it is a pro, और अगर आपको जरूरत नहीं है then it is not a pro. आपको यह देखना है कि आपने फ्रीजर को पूरी तरीके से फ्रिज बनाना है या नहीं, और अगर नहीं बनाना है तो किसी भी Refrigerator के अंदर कन्वर्टेबल ऑप्शन का होना या ना होना आपके लिए इमटीरियल हो जाएगा। That you have to keep in mind. इस मॉडल में आपको टफ एंड ग्लास शेल्फ्स मिलते हैं और एक मूवेबल आइस ट्रे मिलती है इन द फ्रीजर कंपार्टमेंट। लेकिन एक जो खास बात है उस आइस ट्रे में या फिर उस फ्रीजर में, वो है one hour icing technology. Literally आपको 60 मिनट्स के अंदर आइस बनी हुई मिलेगी। Now that will not be a rock solid ice, लेकिन वो थोड़ी सी आइस आपको जो थोड़ी कच्ची आइस जिसे हम कहते हैं वैसी भी अगर मिल रही है then it's a very good thing. किसी और मॉडल के अंदर या किसी और ब्रांड के अंदर आपको ये टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा शानदार नहीं मिलती या इतने टाइम में आइस नहीं मिलती। That is why Haier की ये टेक्नोलॉजी is good. इस मॉडल में आपको एंटी बैक्टीरियल रिमूवेबल गैस्केट भी देखने को मिलती है, जो बहुत बड़ी चीज़ नहीं है और ऑलमोस्ट सभी और रेफ्रिजरेटर्स के अंदर भी आपको देखने को मिलेगी। और हायर के हिसाब से ये particular model stabiliser free operation के साथ आता है और इसकी वोल्टेज रेंज है 135 volt to 290 volt. That's a wide range and it is very good. ये मॉडल 56 केजीज वे करता है और हायर आपको इस पे देगा 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव एंड 10 इयर्स की warranty on the twin inverter compressor जो आपको हायर के इस Refrigerator के अंदर लगा हुआ मिलेगा। आप इसे अगर इस समय खरीदना चाहेंगे तो वो 27,000 रुपीज का कॉस्ट करेगा आपको। This is not exactly 25,000 rupees, but ये मॉडल अच्छा है और 25,000 के आसपास भी है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं then I am sure कि आप 2,000 रुपये एक्स्ट्रा स्पेंड कर सकते हैं और इस मॉडल को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन कंसिडर करना है या नहीं, ये आप मेरे प्रोज एंड कॉन्स सुनने के बाद जज करिएगा। ये मॉडल अच्छा है, इसके अंदर आपको कन्वर्टेबल ऑप्शंस मिलती हैं। I am again telling you, अगर आपके लिए ये प्रो है तो ये बहुत अच्छा प्रो है। इसमें आपको five in one convertible options मिलेंगी और आपको सारे नेसेसरी Refrigerator के फ्री, you know features भी मिलेंगे। It's a good refrigerator except आप ध्यान से देखिए इसके डोर के डिजाइन को, आप ध्यान से देखिए इसके डोर के अंदर शेल्व्स को और इसके अंदर आप स्पेस मैनेजमेंट को देखिए। अकॉर्डिंग टू मी इसके डोर शेल्व्स बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन नहीं करे गए और स्पेस मैनेजमेंट या फिर स्पेस डिस्ट्रीब्यूशन कह सकते हैं is not very good. However the design of the refrigerator itself is very unique. ये बहुत क्लासी, बहुत मॉडर्न डिजाइन है जहां आपको हैंडल नहीं मिलता कोई भी। Now this is completely up to you. अगर आपको डोर शेल्फ को देखने के बाद ऐसा लगता है कि आपका जो सामान है जो आप Refrigerator में रखना चाहते हैं वो इसमें बहुत अच्छे से फिट हो सकता है, and this is the best model. आपको 27,000 रुपीस का इस समय कॉस्ट करेगा। ये प्राइसेस चेंज हो सकते हैं, इसलिए इसके लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं और vmone refrigerator list में भी। जल्दी जाइए, what are you waiting for? Best refrigerator under 25,000 की मेरी लिस्ट में नेक्स्ट मॉडल है गोदरेज का 244 लीटर 3 स्टार मॉडल, जिसकी एक्चुअली में ग्रॉस कैपेसिटी है 265 लीटर। ये 2023 मॉडल है और इसको खरीदने के बाद आपको स्टार लेबल पे 244 लीटर ही लिखा हुआ मिलेगा, and that is good. Godrej के इस Refrigerator के अंदर आपको 194 लीटर का फ्रिज और 50 लीटर का फ्रीजर देखने को मिलेगा और ये मॉडल 231 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यूज करेगा in a year, and that is good. And this by the way is the data collected from the star label. ये मॉडल मल्टी इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ आता है विद कन्वर्टेबल 6 इन 1 मोड्स। जब पहली बार मैंने मल्टी इन्वर्टर कंप्रेसर सुना तो मुझे ऐसा लगा जैसे बहुत सारे कंप्रेसर लगे होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक टेक्नोलॉजी का नाम दिया है या फिर नामकरण करा गया है गोदरेज के द्वारा, and It is a good inverter compressor, that's what I can say. Godrej के इस मॉडल के अंदर आपको नैनो शील्ड टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है, जिसके बारे में गोदरेज का कहना है कि आपके Refrigerator के अंदर रखा हुआ खाना हमेशा डिसइंफेक्टेड रहेगा अप टू 95%। और मेरा कहना है वाह गोदरेज वाह। इसके अलावा आपको इसमें एम्बिएंट वेदर सेंसिंग टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी, जो कि एक सेंसर की मदद से Refrigerator के बाहर का टेम्परेचर को जज करते हुए अंदर का टेम्परेचर अपने आप रेगुलेट करेगा। Now this is almost there in all the refrigerators now. इस मॉडल में आपको कूल बैलेंस टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी, यानी Refrigerator के अंदर की जो ठंडी घूमती हुई हवा है उसका नामकरण गोदरेज ने कूल बैलेंस टेक्नोलॉजी के साथ किया है। मतलब I must say कि गोदरेज ने पिछले कुछ सालों में बहुत अच्छे नामकरण करे हैं अपनी टेक्नोलॉजीज के। Now we must appreciate these facts. एक और अच्छा नाम, farm freshness up to 30 days. मैं नहीं मानता कि किसी भी Refrigerator के अंदर अगर आप सब्जियां रखेंगे तो वो 30 दिनों तक फ्रेश रह सकती हैं, लेकिन गोदरेज का ऐसा मानना नहीं है। गोदरेज का कहना है कि इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर वेजिटेबल बास्केट में अगर आप ये सारी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करेंगे, जो कि बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली हो जाएगा, तो 30 दिनों तक सब्जियां फ्रेश रह सकती हैं। Now I must appreciate what is good. इस मॉडल के फ्रीजर के अंदर आपको मूवेबल आइस मेकर मिलेगा और इसकी बैक आपको पूरी क्लीन मिलेगी, यानी कोई पीछे वायर्स नहीं मिलेंगी। That is good. Godrej का ये मॉडल 51 केजीज वे करता है और आपको ब्रांड देगा इस पे 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव एंड 10 इयर्स की warranty on the inverter compressor. No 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 no, multi inverter compressor जो आपको इस Refrigerator के अंदर लगा हुआ मिलता है। आप इसे खरीद पाएंगे इस समय 25,000 रुपीस का। इसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और vmone Refrigerator list में दिए हैं, उन्हें जरा बाद में चेक करिएगा, जरा पहले प्रोज एंड कॉन्स सुनिए। It's a good refrigerator. इसमें आपको एसेंशियली सारी टेक्नोलॉजीज मिलती हैं जो एक नॉर्मल Refrigerator में इस प्राइस रेंज में आने वाले में मिलनी चाहिए। और ये जो फैंसी नामकरण की टेक्नोलॉजीज हैं, अगर आप उन्हें भूल जाएं then it has got a very good convertible option, rather unique convertible options जिन्हें आप यूज कर सकते हैं अगर आपके यूज में आती हो तो। लेकिन दो चीजें हैं जो आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखनी होंगी। पहली, इसकी 231 what, you know, units की जो पावर कंजम्पशन है, जो स्टार लेवल पे डिक्लेयर करी गई है, वो थोड़ी ज्यादा है मेरे हिसाब से when you compare it with other models of other brands. Now that is one. The second thing is कि जो कन्वर्टेबल ऑप्शंस है ना, इन्हें बनाने के लिए आपको एक बड़ी अजीब सी नॉब दी गई है जो कि बड़ी अलग टाइप की जगह पे दी गई है। आप इसे जरा ध्यान से देखें, ये एक वियर्ड प्लेसमेंट है एक नॉब की जो अपने आप में एक वियर्ड है। I think Godrej should have used a digital panel instead of this knob.
But what can I say? अगर आपको ये Refrigerator model अच्छा लग रहा है then go to the description box and it's a nice one, it's a sturdy one. Best refrigerator under 25000 के मेरी लिस्ट में नेक्स्ट है एलजी का 242 लीटर 3 स्टार 2023 Model Refrigerator. लेकिन एक्चुअली में इसकी ग्रॉस कैपेसिटी कितनी है? 260 लीटर्स। ये लास्ट ईयर वाला मॉडल है जो एलजी ने थोड़ा सा अपडेट करके 2023 में रीलॉन्च किया है with 3 star rating. And let me also tell you कि लास्ट ईयर इसी मॉडल को मैंने नंबर 1 पे रैंक किया था, लेकिन इस बार ये नंबर 3 पे रैंक्ड है। क्यों? यही तो बताना है आपको इस वीडियो में। इस मॉडल में आपको 179 लीटर का फ्रिज और 63 लीटर का फ्रीजर देखने को मिलेगा और ये मॉडल 232 यूनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यूज करेगा in a year as per the star label. इसमें आपको स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर देखने को मिलता है with door cooling plus. Now this has to be my most favorite feature of this refrigerator. ये डोर कूलिंग जो टेक्नोलॉजी है या फिर डोर कूलिंग प्लस जिसे एलजी कहता है, this is the smartest thing. ये एलजी के पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है और आपको किसी भी और Refrigerator ब्रांड में या मॉडल में एक्सेप्ट फॉर एलजी देखने को नहीं मिलेगी। ये डोर के पास दो एयर वेंट्स दिए गए हैं जिसमें से ठंडी हवा डोर में रखे सामान को अलग से कूल करेगी और नॉर्मल जो Refrigerator में पीछे एयर वेंट्स होते हैं उसमें से ठंडी हवा आती ही रहती है। सो you know essentially refrigerator के अंदर एक सर्कुलर मोशन के अंदर जब आपको ठंडी हवा चारों तरफ से मिलेगी तो खाना या फिर जो भी सामान आप, अ, फ्रिज में रखते हैं वो जल्दी ठंडा होगा and it is very good. इसमें आपको टेम्पर्ड ग्लास शेल्फ्स मिलते हैं और मल्टी एयर फ्लो जिसे मैंने अभी-अभी आपको समझाया वो भी देखने को मिलता है और एक खास चीज मॉइस्ट एंड फ्रेश भी देखने को मिलती है। इस Refrigerator के वेजिटेबल बॉक्स के ऊपर एक स्लाइडर दिया गया है जिसमें होल्स हैं। उस होल्स के जरिए मॉइस्चर धीरे-धीरे वेजिटेबल बॉक्स के अंदर पड़ी हुई सब्जियों पे पड़ेगा और उन्हें फ्रेश रखेगा। अगर उस वेजिटेबल बॉक्स में आपने फ्रूट्स रखे हैं तो स्लाइडर को दूसरी तरफ करिए, उसमें थोड़े छोटे होल्स हैं और कम मॉइस्चर जाएगा जो फ्रूट्स को थोड़ा फ्रेश रखेगा एंड it is good. इस मॉडल के फ्रीजर के अंदर आपको movable double twist ice tray देखने को मिलती है, दैट्स गुड। और दोनों डोर्स में आपको एंटी बैक्टीरियल गैस्केट लगी हुई मिलेगी और इसके फ्रीजर में आपको जेट आइस टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, यानी आइस इन 90 मिनट्स। हायर के मॉडल में आपको यही same technology 1 our icing technology के नाम से सुनने को मिली थी, यानी उसमें 60 मिनट्स में आइस बनती थी, इसमें 90 मिनट्स में आइस बनती है। नाउ डेफिनेटली 60 मिनट्स की आइस थोड़ी कच्ची आइस होती है और ये 90 मिनट्स वाली थोड़ी सी बेटर होती है, थोड़ी सी सॉलिड ज़्यादा होती है and it is a good technology. At least यार आपको 1.5 घंटे में आइस मिल रही है, जब ज़रूरत पड़ेगी ना तब बहुत काम आएगी है। इस डोर को ध्यान से देखें, इसके अंदर आपको 2 लीटर की बॉटल स्टोरेज भी देखने को मिलेगी और अगर आप बैक देखेंगे तो आपको सेफ क्लीन बैक इस बार देखने को मिलेगी एलजी के इस मॉडल में।
ये LG ने एक नया और एक बहुत शानदार काम किया है। पिछले साल तक उन्होंने जितने भी मॉडल्स बनाए एटलीस्ट इस प्राइस रेंज तक, उसमें उन्होंने सेफ क्लीन बैक नहीं दी। उसमें आपको वायर्स, कंप्रेसर की और दूसरी सारी ऐसे घूमती हुई नजर आती थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। आपको बिल्कुल सेफ क्लीन बैक दी है। Now this looks very good, premium and clean. ये मॉडल इन्वर्टर कॉम्पैटिबल भी है और स्मार्ट डायग्नोसिस, जिसे आप सेल्फ डायग्नोसिस भी कह सकते हैं, उसके साथ भी आता है। ये मॉडल 48 केजी वे करता है और LG आपको देता है 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव एंड 10 इयर्स की warranty on the inverter compressor जो आपको इस मॉडल में लगा हुआ मिलता है। आप इसे खरीदना चाहेंगे तो आपको इस समय पे करने पड़ेंगे 26,000 रुपीज। ये प्राइसेस रोज चेंज हो सकते हैं, लेकिन आपको मैंने इसका लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और vmone refrigerator list में, उसमें जाके जल्दी से आप इसे चेक कर सकते हैं। लेकिन ज़रा 2 मिनट रुकिए, आपको इसके प्रोज एंड कॉन्स बताता हूँ, उसके बाद आप खुद डिसाइड करिएगा कि आपको ये वाला मॉडल लेना है या मैं जो आगे बताने वाला हूँ वो वाले मॉडल लेने हैं। It's a good refrigerator. मेरे लिए सबसे फेवरेट जो मेरा फीचर है वो है डोर कूलिंग प्लस। ये बहुत शानदार फीचर है, एक यूनिफॉर्म कूलिंग क्रिएट करता है Refrigerator और फ्रिज के अंदर, पर्टिकुलरली फ्रिज कंपार्टमेंट में, and it is very very good. It is not convertible, लेकिन ये मेरे लिए कोई बहुत बड़ा कॉन नहीं है। I already told you in the points. ये एक अच्छा Refrigerator है, इसके अंदर फीचर्स ज़्यादा हैं, बहुत अच्छे हैं, और इसके अंदर अब आपको सेफ क्लीन बैक भी मिलती है जो LG पहले नहीं देता था। Now this is very very good, it looks clean, it is tidy, everything is good, but there are a few things that you should notice. ये 23 मॉडल है, इसको ज़्यादा पावर कंजम्पशन नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसकी पावर कंजम्पशन कितनी है? 232 units in a year as per the star label, और ये ज़्यादा है when I compare it with other models. ये एक पहला पॉइंट है। दूसरा, आपको मैंने डोर बहुत ध्यान से देखने को कहा था, एक बार फिर से देखिए डोर के अंदर आपको स्पेस मैनेजमेंट कैसी लग रही है। मेरे हिसाब से जो ये 2 लीटर बॉटल के शेल्फ दिए हैं उसने ही सारा काम खराब किया है। The space management in the door itself is not very very good according to me. ये थोड़ी स्पेस की वेस्टेज है और शायद इसमें इंप्रूवमेंट हो जाती इस साल और थोड़ी पावर सेविंग ज़्यादा होती तो ये मॉडल और ऊपर आता रैंकिंग में, but not this time. At least LG you can improve and I know you will. आपको इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और vmone refrigerator list में भी। अगर आपको ये मॉडल अच्छा लगता है then 26,000 is the price. What are you waiting for? Next पता है कौन सा है? ये वाला। मैं बात कर रहा हूं सैमसंग के 234 लीटर 3 स्टार मॉडल की, जिसकी ग्रॉस कैपेसिटी कितनी है? 253 liter, and yes, it is 2022 model, but still it is at number 2 position in my list. इसमें आपको 184 लीटर का फ्रिज और 69 लीटर का फ्रीजर देखने को मिलता है और ये मॉडल कंज्यूम करेगा 195 units a year as per the star label. अब आप में से कुछ लोग जरूर कमेंट में लिखेंगे कि सैमसंग ने इसी मॉडल का, इसी वेरिएंट का 2023 वेरिएंट भी लॉन्च कर दिया है।
तो वो क्यों नहीं लेना चाहिए? मेरे हिसाब से वो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो एक टू स्टार मॉडल है और उसकी पावर कंजम्पशन इस मॉडल से बहुत ज्यादा है। दोस्तों ध्यान से समझिए, साइकोलॉजिकली आपको ब्रांड्स प्ले करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको क्या देखना है? Power consumption. पावर कंजम्पशन जिस भी प्रोडक्ट की थोड़ी कम होगी वो आपके लिए लॉन्ग लास्टिंग बहुत अच्छा रहेगा और आपकी जेब के लिए भी बहुत एफिशिएंट रहेगा। And that is why this refrigerator is at number two in my list. इसमें आपको डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है with tough and glass shelves, और सैमसंग इसे कन्वर्टेबल बोलता तो है लेकिन ये कन्वर्टेबल है नहीं। इस मॉडल के अंदर आप दो या तीन तरीके से टेम्परेचर को चेंज कर सकते हैं and this is what Samsung calls convertible. Now ये कन्वर्टेबल कहीं से भी नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। आपको इस मॉडल के अंदर फ्रीजर के डोर पे डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलेगा और पूरे Refrigerator पे यानी फ्रीजर और फ्रिज के डोर पे आपको एंटी बैक्टीरियल गैस्केट देखने को मिलेगी। आपको इसमें पावर कूल फीचर भी देखने को मिलेगा जिसे आप डिजिटल डिस्प्ले से कंट्रोल कर सकते हैं, यानी थोड़ी ज्यादा ठंडक अपने फ्रिज के अंदर भेज सकते हैं। और आपको इस मॉडल में डिओडराइजर भी लगा हुआ मिलेगा। इसकी स्पेस मैनेजमेंट मुझे काफी अच्छी लगी और क्योंकि मैंने इसे अपने घर पे भी टेस्ट किया तो मेरे घर का सारा सामान इसमें बहुत ईजिली फिट हुआ। And for me that is a good thing. ये Refrigerator इन्वर्टर कॉम्पैटिबल भी है और सोलर कॉम्पैटिबल भी। एंड नीडलेस टू से आपको सैमसंग के हर Refrigerator के अंदर सेफ क्लीन बैक देखने को मिलती है जो आपको इसमें भी मिलेगी। और ये Refrigerator स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ आता है जिसकी वोल्टेज रेंज है 100 वोल्ट से 300 volt and that is very good. ये मॉडल वे करता है 46 केजीज और अगर आप अब इस मॉडल को लेंगे तो सैमसंग आपको देगा वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव एंड 20 इयर्स की warranty on the digital inverter compressor जो आपको इस Refrigerator में लगा हुआ मिलता है। जब मैंने ये Refrigerator लिया था उस समय 10 ईयर वारंटी मिल रही थी मुझे इन्वर्टर कंप्रेसर पे एंड I took it, क्योंकि 10 साल से ज्यादा Refrigerator चलाता कौन है? एक्चुअली मैं भी चलाता हूँ। सो 20 ईयर की warranty is a welcome change and it is a good thing. आप इस मॉडल को इस समय खरीद पाएंगे अराउंड 25,000 रुपीस का, which is a very very good price considering कि आपको बाकी सभी मॉडल्स इससे थोड़े ज्यादा के ही कॉस्ट कर रहे हैं अब 2023 में। Now this price is excellent. आपको इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone Refrigerator list में भी। What are you waiting for? Oh I know you are waiting for pros and cons. अब आपको बताता हूं that this model is very very good. ये बहुत शानदार Refrigerator है। आप भूल जाइए कि ये कन्वर्टेबल है क्योंकि ये कन्वर्टेबल नहीं है। आपको इसके अंदर डिजिटल पैनल मिलता है Uh, मेरे हिसाब से मेरा कोई खास यूज नहीं है इस डिजिटल पैनल का, because once you start using the refrigerator आपको एक दो हफ्ते में पता चल जाता है कि किस सेटिंग पे आपका बिल्कुल बेस्ट यूसेज है और आप उस सेटिंग को बार बार छेड़ते नहीं हैं। You know that is how you use in a home, you know refrigerator को। Otherwise, everything is very good. The door handle is good, the space management, the space distribution, the refrigerator और डोर, ये बहुत शानदार है। मुझे सब कुछ बहुत अच्छा लगा। एक्स्ट्रा वारंटी भी मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा शानदार चीज़ है जो अब सैमसंग की तरफ से एक और बड़ी एश्योरेंस को दिखाती है। Now there is one thing that you have to keep in mind, ये कौन भी है और नहीं भी, लेकिन आपको ये बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है। आपको पर्टिकुलरली इसी मॉडल को खरीदना है अगर आप इस Refrigerator में इंटरेस्टेड हैं तो। You should not and you must not buy the other model. इसके अंदर दो तीन मॉडल्स आते हैं। जो दूसरे मॉडल्स हैं उनकी पावर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है एक साल में, और एक मॉडल टू स्टार भी है, उसे भी अवॉइड करें। मैंने इस पर्टिकुलर मॉडल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। I am again telling you कि अब आप अगर इस Refrigerator को लेंगे तो आपको ट्वेंटी इयर्स की कंप्रेसर पे वारंटी मिलेगी। And what are you waiting for now? This is a very good refrigerator. अब जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और चेक करिए इसे। अब बात करते हैं best of the best refrigerator जो आप खरीद सकते हैं 2023 में अंडर 25,000 रुपीस। लेकिन यहां थोड़ा सा चेंज करते हैं, अंडर 25,000 को हटा देते हैं क्योंकि थोड़ा सा बजट बढ़ा लेने से आपको best of the best refrigerator मिलेगा। एंड मैं बात कर रहा हूं वर्लपूल के 239 लीटर 3 स्टार मॉडल की, जिसकी ग्रॉस कैपेसिटी है 265 litre and it is a 2022 model, but what a model it is, क्योंकि इसके अंदर आपको 184 लीटर का फ्रिज और 75 लीटर का फ्रीजर देखने को मिलता है। और ये Refrigerator 190 units of electricity use करेगा इन अ ईयर। वर्लपूल के इस मॉडल के अंदर आपको इंटेलिसेंस इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और उसी के साथ आपको कन्वर्टेबल फाइव इन वन मोड्स भी देखने को मिलेंगे। बट इन फाइव इन वन मोड्स की मदद से आप वर्लपूल के फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आप इस मॉडल को कन्वर्टेबल ना समझें और वैसे इसकी फीचर्स को सुने तो आपको ये बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। Convertible I don't think so. इस मॉडल में आपको जो एक यूनिक टेक्नोलॉजी मिलती है वो है अडेप्टिव इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी। ये एक एआई की तरह काम करने वाली टेक्नोलॉजी है जो कि Refrigerator के अंदर आपको मिलती है। Refrigerator आपके यूसेज पैटर्न को, आपकी सिटी के वेदर को, आपके रूम के टेम्परेचर को, I am sorry, आपके किचन के टेम्परेचर को और इन बाकी सारे पैरामीटर्स को जज करने के बाद आप कितना बार दरवाज़ा खोलते हैं Refrigerator का, कितनी देर तक खोल के रखते हैं, थोड़े टाइम इसका एनालिसिस करने के बाद Refrigerator के अंदर ऑप्टिमम कूलिंग मेंटेन करने के लिए उसे एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे रखेगा। Now this is a very very smart thing जो आपको शायद ही इस रेंज के किसी और Refrigerator मॉडल में मिलती हो।
एंड ये मेरे लिए सबसे बड़ा पॉइंट है। इस मॉडल में आपको six sense deep freeze technology देखने को मिलेगी, जिसे आप five in one convertible modes का ही एक पार्ट समझें, और इसकी मदद से आप Refrigerator के फ्रीजर को एक डीप फ्रीजर में कुछ टाइम के लिए कन्वर्ट कर पाएंगे। Now this is good. इस मॉडल में आपको टेम्पर्ड ग्लास शेल्फ्स मिलेंगे ऑब्वियसली, और इसके साथ आपको मिलती है जियोलाइट टेक्नोलॉजी और माइक्रो ब्लॉक टेक्नोलॉजी। ये दोनों टेक्नोलॉजीज एक साथ काम करती हैं और वर्लपूल का ऐसा मानना है कि वो फ्रिज के अंदर पड़ी सब्जियों और फ्रूट की राइपनिंग में थोड़ा सा डिले करती हैं। नाउ ये मेरे लिए एज एन इंडिविजुअल और एज अ रिव्यूअर टेस्ट कर पाना इम्पॉसिबल है, but all I can say that if Whirlpool is claiming that much, आप इसे इतना सा समझ के चलें कि टेक्नोलॉजी है, it is good, but otherwise the refrigerator is very good. जो एक्चुअली में बहुत अच्छी चीज है वो है हनीकॉम्ब मॉइस्चर लॉक, जो आपको इस Refrigerator के वेजिटेबल बॉक्स के ऊपर लगा हुआ मिलेगा, और वो है एक हनीकॉम्ब डिजाइन की ग्रिल जो आपको वेजिटेबल बॉक्स के ऊपर मिलती है instead of a tempered glass shelf. उससे क्या होता है, उससे मॉइस्चर अपने आप धीरे-धीरे सब्जियों पे पड़ता है। आपने फल रखे हैं तो वो फलों पे भी पड़ेगा और वो उन्हें लंबे टाइम के लिए फ्रेश रखेगा। Now understand, ये जितनी भी टेक्नोलॉजीज के मैंने नाम लिए, ये सारी एक दूसरे के साथ हेल्प करके ही काम करती हैं, और इसीलिए शायद वर्लपूल क्लेम करता है that fruit and vegetable ripening में थोड़ा डिले होगा, एंड ये अच्छी चीज़ है। आपको वर्लपूल के इस Refrigerator के अंदर फ्रेश फ्लो एयर टावर देखने को मिलेगा, और बेसिकली ये एक टावर की शेप में ठंडी हवा देने वाला वेंट है जो आपको Refrigerator के अंदर देखने को मिलेगा पीछे की तरफ, and it is good. Why? Because ये सिलेंड्रिकल शेप के अंदर जब आपको ठंडी हवा पूरे Refrigerator के अंदर मिलेगी instead of small vents you know in the upper compartment, तो ये ज़्यादा अच्छा है। एंड इसी के साथ आपको एक फ्रेशनाइजर भी मिलेगा जो कि वेजिटेबल बॉक्स में लगा हुआ मिलेगा। Now this is a fancy thing जो आपको तीन सौ रुपए में रिप्लेस करानी पड़ेगी आफ्टर एवरी सिक्स मंथ्स और अ ईयर। आप इसे चाहें तो यूज कर सकते हैं और अगर नहीं चाहें तो ना रिप्लेस कराएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको इसके फ्रीजर के अंदर ट्विस्ट आइस मेकर देखने को मिलेगा। ये Refrigerator इन्वर्टर कॉम्पैटिबल भी है और इसमें आपको सेफ क्लीन बैक देखने को मिलेगी। Finally all the brands are understanding कि सेफ क्लीन बैक के कितने फायदे हैं। एटलीस्ट आपको पीछे तारे देखने को नहीं मिलेंगी and it looks clean and tidy, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एंड it is good. ये मॉडल 56 केजीज वे करता है और यहीं पे आपको एक चीज समझ में आएगी, 56 केजीज आपने किसी भी और Refrigerator का इतना वेट नहीं सुना। आपको सारे Refrigerator अंडर 50 केजीज के आसपास के मैंने बताए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है that the build quality of this refrigerator is really really good.
ये Refrigerator आपको वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी और टेन इयर्स की इन्वर्टर कंप्रेसर पे वारंटी के साथ देखने को मिलता है। वर्लपूल के इस Refrigerator को आप इस समय खरीद पाएंगे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज का, और ये प्राइसेस बार बार चेंज होते रहते हैं because this is a very popular model और ये बार बार सस्ता महंगा होता रहता है। मैंने शायद ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज से सस्ता कभी भी नहीं देखा, लेकिन ये प्राइसेस चेंज होते रहते हैं। मैंने आपको इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और vmone refrigerator list के अंदर भी, उसे ज़रूर चेक करिएगा। और अब आपको बताता हूँ इसके प्रोज एंड कॉन्स। मैंने आपको पहला प्रो ऑलरेडी बता दिया दैट 56 केजीज का जो वेट है, that means that this is a very sturdy refrigerator. आपको इसकी इंसुलेशन देखने के बाद ये पता चलेगा that how thick insulation this refrigerator model has. उससे क्या होगा, the cooling will be retained for longer periods of time. Light चली गई, इन्वर्टर की बैटरी भी खत्म हो गई, उसके बाद भी कूलिंग रिटेन है। ये बहुत काम में आने वाली चीज होती है, particularly in the in this particular price range. दूसरी चीज, मुझे जो इसकी अडेप्टिव इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी है वो सबसे बड़ा प्रो लगा। एक Refrigerator एक टाइप के एआई के साथ आपके पास आ रहा है, you know, आपके यूजर पैटर्न को जज करके उसके बाद वो टेम्परेचर को Refrigerator के अंदर मेंटेन कर रहा है। This is too smart and too good. आपको इसके अंदर जो एक चीज नहीं मिलती वो है कन्वर्टेबल ऑप्शंस, बहुत ज्यादा नहीं है, दो चार ऑप्शंस हैं। आप इसमें फ्रीजर को फ्रिज नहीं बना सकते, that's the only thing that I miss. But मैंने आपको पहले ही समझाया है कि ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, और अगर आपके लिए भी नहीं है then what are you waiting for. मेरे हिसाब से this is the best refrigerator जो आप खरीद सकते हैं 2023 में अराउंड 25,000 रुपीज। जल्दी से जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मेरे लिंक्स आपकी वेट कर रहे हैं। याद रखिएगा दोस्तों, मैंने अंडर 15,000 रुपीज का एक Refrigerator का वीडियो बनाया था, वो ये रहा, और एक अंडर 20,000 रुपीज के Refrigerator का एक वीडियो बनाया था, वो ये रहा। आपको ये सारे वीडियो ज़रूर देखने चाहिए अगर आपका ये वाला बजट है और आप इस बजट के अंदर एक अच्छा Refrigerator ढूंढ रहे हैं, क्योंकि मैं सारे रेफ्रिजरेटर्स को पहले खुद खरीदता हूं, उसके बाद आपको मैं रेकमेंड करता हूं कि बेस्ट मॉडल कौन सा है। और एक और बात याद रखिएगा प्लीज़, कि आपको मेरे दिए गए अफिलिएट लिंक से ही अपनी परचेज को पूरा करना है, उसी से इस चैनल की हेल्प हो पाती है, क्योंकि हम आपसे डायरेक्टली पैसे नहीं लेते। वो छोटी सी हेल्प हम जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के ऐसे प्रोडक्ट्स खरीदते हैं और आप तक एक ट्रू व्यूज़ और कंपैरिजन्स लेके आते हैं ताकि आप एक सही डिसीजन ले पाएँ। कैसा लगा आपको ये वीडियो लिखिएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। और हाँ, आप कमेंट सेक्शन में ये भी लिख सकते हैं, क्या आपका कोई सवाल अगर है तो ज़रूर लिखिए और मैं उसका जवाब जल्दी से जल्दी देने की पूरी कोशिश करूंगा। और मैं आपको मिलता हूं अपने अगले ट्रू व्यू में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.